नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो आज हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं केतु अगर आपके लगन चार्ट में नवम भाव में स्थित हैं तो आपको किस प्रकार का परिणाम देने वाले हैं। तो यहाँ पर केतु नवम भाव में जब भी आपके चार्ट में आते हैं तो केतु यहाँ पर उच्च के हो जाते हैं। केतु अगर नवम भाव में है इसका मतलब है तीसरे घर में आपके Rahu बैठे हैं। तो अब आपको राशि देखनी पड़ेगी, अगर केतु वास्तव में उच्च के हैं या फिर अच्छी स्थिति में है तो निश्चित रूप से आप कुछ एक्सपेक्ट कर सकते हैं नवम भाव से। अदरवाइज अगर केतु ऐसी राशियों में है जहां पर आपको कुछ देने के लायक नहीं है तो फिर आपको नवम भाव से बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन जीवन में नहीं मिलेगा। तो नवम भाव में केतु कौन-कौन से अच्छे और बुरे प्रभाव देते हैं, हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। देखिए, नवम भाव में अगर केतु है तो ऐसे जातक कोई धार्मिक उपदेश या कोई भी धार्मिक शिक्षा या विदेश में कोई भ्रमण करने के लिए, कोई धार्मिक यात्रा के लिए जा सकते हैं। इसके अलावा इनकी उच्च शिक्षा भी विदेश में हो सकती है, ये विदेश में अपना करियर भी चुन सकते हैं। और ऐसे जातक अगर अकल्ट से संबंधित या अध्यात्म से संबंधित कोई करियर चुनते हैं तो इसमें ये बहुत ऊंचाई तक जा सकते हैं। इसके अलावा ये हायर एजुकेशन में जैसे कोई यूनिवर्सिटी में एक बहुत अच्छे प्रोफेसर बन सकते हैं। ऐसे जातकों का रुझान उच्च शिक्षा की तरफ हमेशा ही रहेगा। अगर केतु की स्थिति अच्छी नहीं है तो इनके उच्च शिक्षा में रुकावटें भी काफ़ी आएंगी और इनको बार-बार असंतुष्टि का सामना भी करना पड़ेगा। लेकिन अंततः ये अपनी मेहनत के बल पर वो मुकाम जो ये पाना चाहते हैं उस शिक्षा में वो ये प्राप्त कर लेंगे। तो ऐसे जातकों को लक का साथ कई बार कम ही मिलता है। अगर केतु 9th House में है तो आप समझिए 45 के एज के बाद कोई ऐसा बड़ा मौका आपके जीवन में आएगा जब आपका लक बहुत अच्छे से आपको साथ देगा, लेकिन उससे पहले आप कम ही एक्सपेक्ट करें कि आपको आपका लक साथ देगा। इसी तरीके से नवम भाव में केतु है तो ऐसे जातकों का वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं होता। ऐसे जातक बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होते हैं और ये अपने पार्टनर के साथ उतना मैत्रीपूर्ण संबंध नहीं रख पाते। कई जातकों के ऐसे देखा गया है कि इनका जो एक तरह से देखा जाए तो वैवाहिक जीवन है वो उनके इच्छाओं के अकॉर्डिंग या तो होता नहीं है, या वैवाहिक जीवन या विवाह इनके लिए प्राथमिकता नहीं होता इस जीवन में। तो ऐसे जातक कई बार या तो बहुत देरी से विवाह करेंगे या वो विवाह करने के इच्छुक ही कई बार नहीं होते। लेकिन ऐसा नहीं है कि ऐसे जातक विवाह नहीं करते हैं, ये विवाह ज़रूर करते हैं, बट कहीं ना कहीं वैवाहिक सुख में हमेशा इनको कमी देखने को मिलती है। ऐसे जातक एक समय बाद आध्यात्म की तरफ बहुत ज़्यादा झुक जाते हैं, तो हो सकता है इनको वैवाहिक जीवन का सुख जीवन में कम ही मिले और ये वैवाहिक जीवन जो इनका रहेगा वो थोड़े ही समय का रहेगा, यानी वैवाहिक जीवन का सुख इनके जीवन में कम ही होता है।
ऐसे जो लोग होते हैं जिनका नवम में केतु होता है, उनका पार्टनर यानी इनका जीवन साथी हो सकता है कि बहुत ज़्यादा गर्म स्वभाव का हो, बहुत ज़्यादा गुस्से वाला हो, वो कई बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से पीड़ित रहेगा। केतु अगर अच्छी स्थिति में यहाँ पर नहीं है तो वो आपको कुछ इस प्रकार के रोग देता है, जैसे बैक पेन हो गया या और इस प्रकार के जो रोग हैं उनसे आपको कहीं ना कहीं जूझना पड़ेगा जीवन में। नवम भाव में केतु हो तो ज़्यादातर अगर आप आध्यात्मिक कार्यों की तरफ झुकेंगे, आप उच्च अध्ययन या इन कार्यों की तरफ झुकेंगे, दान दक्षिणा या कोई संस्था जो जो भी एन जी ओज वगैरह होते हैं, सामाजिक कल्याण से जुड़ी हुई जो संस्थाएं होती हैं, उनके साथ जुड़कर जितना ज़्यादा काम करेंगे उतना ही आप लोगों को अच्छा फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा और किसी काम से आप अगर कुछ प्राप्त करना चाहते हैं और कोई काम अगर आप करना चाहते हैं तो उससे आपको लाभ कम ही होगा। इसी तरह से नवम भाव में केतु आते हैं तो पिता के साथ संबंध हालांकि ठीक रहते हैं, लेकिन मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत बार होती है। नवम भाव का केतु आपको लंबी दूरी की यात्राएं करने के लिए बहुत बार प्रेरित करेगा जीवन में, और ये यात्राएं आपकी बहुत लंबी दूरी की हो सकती हैं, तो आप इनका पूरा आनंद उठा सकते हैं। इसी प्रकार से जैसे जैसे आपकी लाइफ बीतती जाएगी, जितने ज़्यादा आप आध्यात्मिक होंगे अपने जीवन में, उतना ही फ़ायदा आपको केतु नवम भाव में देंगे। इसी तरह से नवम भाव में और कौन-कौन से ग्रह बैठे हैं उसके हिसाब से केतु के जो रिजल्ट हैं वो आपके लिए चेंज भी हो सकते हैं और राशि भी आपको देखनी पड़ेगी केतु कौन सी राशि में बैठे हैं और आपके 9th House के स्वामी कहाँ पर हैं। अगर 9th House के स्वामी बहुत ही अच्छी स्थिति में हैं तो आपको नवम भाव के जो रिजल्ट हैं वो जीवन में बहुत जल्दी भी मिल सकते हैं। नवम भाव में केतु हो तो ये जातक बहुत बड़े कोई बिजनेसमैन बन सकते हैं, विदेशी व्यापार से बहुत ज़्यादा पैसा ये कमा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं नवम भाव का केतु आपको ज़्यादा एक तरह से अनसेटिस्फाइड रखेगा नवम भाव के कार्यों के प्रति। और क्योंकि आपका जो ऑब्सेशन है वो तीसरे घर में Rahu है तो तीसरे घर से जुड़ा हुआ है, ऐसे में आपकी छोटी-छोटी यात्राएं बहुत ज़्यादा होंगी और लंबी दूरी की यात्राएं भले ही आपकी कम हो, लेकिन उनसे आपको या तो फ़ायदा होगा या फिर अगर केतु अच्छी स्थिति में नहीं हुआ तो आपको कुछ बेनिफिट नहीं होगा और अंततः आप इस नवम भाव से पूरी तरह से डिटैचमेंट महसूस करेंगे। तो केतु जब भी नवम भाव में आते हैं, ऐसा नहीं है कि सीधा-सीधा आपको नवम भाव के कार्यों से, नवम भाव की चीज़ों से अलग कर देते हैं। केतु नवम भाव में आते हैं तो आपका नवम भाव उस तरीके से आपके जीवन में बिहेव नहीं करेगा, नवम भाव की चीज़ें आपके जीवन में उस तरीके से नहीं आएंगी जिस वे में आप उनको चाहते हैं। नवम भाव में अगर केतु बैठे हैं तो आपको जीवन में बहुत अच्छे शिक्षक मिलेंगे। इवन आपकी फैमिली के जो बुजुर्ग लोग हैं वो आपके एक बहुत अच्छे गाइडर हो सकते हैं, आपको गाइड करने वाले हो सकते हैं।
तो नवम भाव में केतु के फ़ायदे बहुत सारे हैं और नवम भाव में केतु है तो आप जीवन में प्रोग्रेस जो मध्य काल है जीवन का उसके बाद ही करेंगे, ऐसा भी पॉसिबल है। इसी तरह से नवम भाव का केतु कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा देगा, तो वो फ़ायदा आपको ज़्यादातर आपके लाइफ के एंड के समय ही काम आएगा ज़्यादातर, और जो मध्य आयु है उसके बाद ही आपको ज़्यादा बेनिफिट यहाँ केतु देने लगेगा। नवम भाव में केतु होते हैं तो जातक दूसरों की सहायता के लिए हमेशा तत्पर होता है। वो अपनी फैमिली वालों की सहायता करे या ना करे, लेकिन दूसरे लोग, दूसरी संस्कृति के लोग और अपने परिवार, फैमिली, रिश्तेदारों को छोड़कर दूसरे लोग, उनकी सहायता करने के लिए वो हमेशा तत्पर रहेगा। तो ऐसे जातक बहुत बड़े कोई विद्वान हो सकते हैं, ये जीवन में फेमस बहुत होते हैं, लेकिन जीवन में अंत में जाकर इनको बड़ी सफलता मिल सकती है। ऐसे जातक हमेशा एक्टिव होते हैं, ये काफ़ी मेहनती भी होते हैं, साहसी भी होते हैं। तो जो इनका टारगेट होता है लाइफ में उसको ये हमेशा सर्वोपरि रखते हैं। और ज़्यादातर ये देखा गया है नवम में केतु है तो जातक अपने करियर को सर्वोपरि रखता है। ऐसा जातक करियर को लेकर बहुत सीरियस होता है जीवन में और वो काफ़ी एक्टिव भी होता है। तो ऐसे जातकों को जिनका केतु नवम भाव में अच्छी स्थिति में ना हो, उनको नवम भाव से कोई ज़्यादा लाभ नहीं मिलेगा शुरुआत के समय में, तो उनको अपनी मेहनत पर ही डिपेंड रहना चाहिए। और इसी तरह से केतु नवम भाव में है तो पैतृक संपत्ति या पिता से आपको सहयोग जीवन में मिले, इसकी कम ही उम्मीद की जा सकती है। तो केतु जो नवम भाव में होते हैं तो नवम भाव में केतु ये दिखाते हैं कि इस भाव के जो रिजल्ट हैं, जो अच्छे रिजल्ट हैं, वो आपने पूर्व जन्म में प्राप्त किए हैं और अब आपको थर्ड हाउस के ऊपर फोकस करना है जहाँ पर Rahu बैठे हैं। तो इस प्रकार के कुछ रिजल्ट केतु देते हैं जब भी नवम भाव में आते हैं। फिलहाल ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।